डियर स्टुडेंट्स मैं हूँ डॉक्टर शेशी चावला अशुशेट प्रोफेसर हूं साइंस कॉर्मन मीरा गर्षारी उदेपूर हम पेपर सेकेंड फैमिली रिसोर्स मानेश्मेंट के बारे में पढ़ रहे थे यानिके प्रोसेस ओफ हाउसोल्ड मैनेश्मेंट क्या होता है तो इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे परिवारिक पहले में आपको बताती हूँ इसके बारे में थोड़ा सा इंटो अलक्षन परिवारिक जीवन को सम्रद, शांतितद और सुख में और संतोष प्रत बनाने के लिए जरह कारें को समय पर निश्पादन करना जरूरी होता है क्योंकि तभी हम अपने लक्षे और उदेशचों की प्राप्ती कर सकते हैं और नय लक्षों का निर्मान या नेधारन भी किया जा सकता है बिना उदेशे लक्षी की प्राप्ति के परिवारिक जिवन की जो समरदी है सुख है शांती है और सफलता की कामना नहीं की जा सकती है जैसा कि हम समी जानते हैं कि जो गरह वबस्ता है वो परिवारिक जिवन की परशाष्न आत्मक पक्ष है और ये निरंसर चलने वाली गत्यात्मक आयवं परिवर्टन शील्ड प्रतिरिया है जो समय परिस्थितियां, प्रदेश, जलवायू और जो भी भुगोलिक इस्थितियां होती हैं, आधी में परिवर्तन के साथ ही परिवर्तित होती रहती है। तो हम बात करें कि निकल एंडोर्से की अनुसार परिवारिक लक्षों की प्राप्ति के लिए परिवारिक साथनों का उप्योग किया जाता है। तीन चीजों का समाविश होता है, जिसके बारे में हम बात में विस्तार से पढ़ेंगे। और ग्रोसे में करेंडल की शब्दों में अगर हम बात करते हैं कि ये ग्रैवस्ता की प्रकिरिया के बारे में तो ये है जो है निर्णियों की एक ऐसी श्रंखला है जो परिवारिक लक्षों की प्राप्ति के लिए परिवारिक साथनों के परिवारिक की प्रकिरिया बताता है और इसमें तीन चरण होते हैं एक तो प्लाइनिंग जिसको नियोजन कहते हैं दूसरा कंट्रोलिंग नियंतरन करना और तीसरा है मुल्यांकन यानिके इवेल्यूएशन तो विभिन विद्वानों ने यानि के प्रबंध प्रकिरिया की जो परिभाशा है वो अलग-लग दी है अभी हम बात करेंगे ओपन हीम के अनुसार जो वैस्थापन प्रकिरिया जो का ये वह तरीका है जिसमें निर्णों की किरिया में परिवत्तन किया जाता है निकल और डॉर्सी के अनुसार इसके कुछ चार से रन बताए गए हैं पहला है आयोजन, दूसरा है संगठन, तीसरा है योजना का नियंतरन करना, चोथा है मुल्यांकन करना योजना यानिके उदेशियों को प्राप्त करने हित्व जरूरी होती है फिर कारे को करने इत्व संगठन जरूरी है फिर उसका नियंतरन और मुल्यांकन अनिवारे है इस प्रकिर्या को किर्याओं का चक्र कहा जाता है और इसके अंतरगत निर्ने प्रकिर्या आती है कारे करम बनाना होता है विचारों का दान प्रदान यंतरन और कुनर मुल्यांकन इत्यादी जो है ये पांच चरन आते हैं यानि कि किर्याओं की वह श्रेंखला जो हमें उदेशियों की प्राप्ति हेत्व अगरसर करती है उसे हो मैनेजमेंट प्रोसेस कहा जाता है और इसके जो चरन है विभिन वेक्यानिकों ने अलग लग दिये है तो ये इसकी थोड़ी सी इंट्रोड़क्शन के बारे में मैंने आपको बताया है कि इसमें क्या-क्या होता है मुख के रूप से चार चरन होते हैं आयोजन, संगठन, नियंतरन और उल्यांकन और ये सभी चरन एक दूसरे पर अधारित होते हैं और एक दूसरे से संबंदित होते हैं एक चरन का प्रभाव निश्चित रूप से दूसरे, तीसरे और चोथे पर पढ़ता है और ये हैं पहला यूजना बनाना, दूसरा है संगठन, तीसरा है नियंत्रन और चोथा है उल्याकन Next class में हम इन चारों के बारे में विस्तार पुर्वक चर्चा करेंगे Thank you